हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूंगा ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे पितृपक्ष में आपकी कौन सी इच्छा बहुत जल्द पूरी होने महत्वपूर्ण समय शुरू होने वाला है। अपने पितरों के तर्पण के लिए, उनके सेवाओं के लिए, उनके दान पूर्ण के लिए जो यह 16 दिन मिलते हैं हमारे पितृ को खुश करने के लिए मिलते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए मिलते, तो उन्हें बिल्कुल मत गंवाइए। अगेन समय का सदुपयोग करिए का यह साथ ही आज की वीडियो आपके लिए बहुत खास, प्लीज इसे लाइक करें। कमेंट सेक्शन में जय माता दी और राधे राधे जरूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले रिलैक्स हो जाए, यह बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के रिलैक्स होकर के स्क्रीन पर आपको दो कौवे दिखाए गए होंगे, फर्स्ट और सेकंड कौवा है। इन दोनों में से कोई एक आपको चूज करना है। उसके बाद हम देखेंगे कि आखिर पितृपक्ष में आपके कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है। पितरों का आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है कि तरफ से नाराज तो नहीं, अगर नाराज हो तो क्यों है, आप कौन सी गलतियां कर रही, यह हम आज आपको बताएंगे। पहला नंबर जिस किसी ने भी चूज करा है, फर्स्ट कोवा जिसने चूज करा है वह उनके लिए हम यही कहना चाहेंगे कि पितृपक्ष में आपकी एक जो इच्छा है वह पूरी होने वाली है कि आपके घर में कलह वह ज्यादा रहता है, झगड़े बहुत ज्यादा रहता, आप बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, मानसिक शांति आपकी भंग हो चुकी, बहुत परेशान रहते हैं। आप चाहते हैं कि आपके घर में पैसा हो लेकिन शांति, और आपके घर में भले दाल रोटी हो लेकिन शाम कैसे हो, सब अच्छे से खाना खाओ, दिमाग में शांति है, सबके सपने पूरे होने वाले हैं। आपके घर में शांति का माहौल रहने वाला है, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या होगा। अगर आपको लग रहा है कि आपके घर में बहुत ज्यादा झगड़े हो रहे हैं, परेशान आप लग रहे, अगर मैं कल यह रहता है थोड़ी थोड़ी बात पर खटपट हो जाती लगी, लेकिन यदि अगर रोज गृह क्लेश हो रहा है, तो समझिए कहीं ना कहीं पितृ अगर आपसे नाराज है तो यह चीजें होती रहती है। अब हमने आपको कैसे प्रसन्न करना, उनकी नाराजगी आपको कैसे दूर करने हैं और क्या अगर आप वह नाराज है पैसों से रिलेटेड नाम जो होगा वह आपकी सारी और जो के संगी है उसको दूर कर देगा, आपके परेशानियों को दूर कर। देखो धन आपके घर में रुक नहीं रहा था वह अपने लग जाएगा, तो कहीं ना कहीं यह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। सोलहवें ने सोलह दिनों में आपको भी अपने पितरों के नाम का तर्पण करना चाहिए, उनके नाम का दान पूर्ण करना चाहिए, इससे काफी कुछ फायदा आपको होने वाला है, यह भी ध्यान रखिएगा दोस्तों के। हमारी शांति, मानसिक शांति घर में अगर मानसिक शांति नहीं है तो कहीं ना कहीं इसका रीजन भी पितरों को माना जाता है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि घर में शांति हो, कहना हो, परिवार के आपस में एकता बनी हुई हो, बट ई आगे जो आपका भाग्य है उसके लिए हम यही कहना चाहेंगे कि अच्छे कर्म करें, अपने पितरों को याद करें जहां तक हो। एक उपाय हम बता रहे हैं जिसे करने से आपको काफी फायदा मिलेगा। अगर अभी सोलहवां दिन आप कंटिन्यू पीपल के पेड़ पर दीपक लगते कंटिन्यू सोलह दिन अगर आप पीपल के पेड़ पर शाम के समय में सरसों के तेल का दीपक लगाएं, अपने तृषा को काफी फायदा मिलेगा। कर सरसों के तेल का दीपक नहीं लगा पाए आप रोड दिल्ली तो सिर्फ शनिवार शनिवार को आप लगा, यह नहीं कि सोलह दिन में दो या तीन बार शनिवार आएंगे तो इन दिनों आप अगर दीपक लगा रहे हैं तो वह भी बहुत अच्छा रहेगा। दो शनिवार आपके करेंगे तो इन दो शनिवार को आप जरूर दीपक बनाने की कोशिश करिएगा। दीपक लगाने के बाद आप ईश्वर से प्रार्थना करें तो यह चीजें होती रहती है। अब हमने आपको कैसे प्रसन्न करना, उनकी नाराजगी आपको कैसे दूर करने हैं और क्या अगर आप वह नाराज है तो उसके लिए आपको किस तरह से उनके नाराजगी को दूर करना है, तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें हैं जो हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। कुछ आसान उपाय अपनाकर आप पितृदोष को दूर कर सकते हैं। इसके लिए पितृपक्ष में आप पिंड दान जरूर करें, पितरों की शांति के अनुष्ठान करें, वह अन्य पक्षियों को भोजन कराएं। इसके साथ ही पितृदोष शांति का उपाय करें। भगवान भोलेनाथ का ध्यान करो, उनका ध्यान करते हुए तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् मंत्र की एक माला का जाप करें। यह नहीं कर सकते तो कोई आप सिर्फ अपने पितरों के नाम का दान पूर्ण करें। गाय को चारा खिलाएं, कुत्ते को रोटी दे, गाय को रोटी दे, पशु पक्षियों को दाना डाले, को एक को भोजन कराएं, ब्राह्मण भोजन कराएं। यह चीजें भी अगर आप कराते हैं, आप जॉब वगैरह नहीं कर सकते, आप पूजा पाठ श्रद्धा नहीं कर सकते तो आप दान पूर्ण करें। दान पुण्य से भी आपके पितरों को बहुत संतुष्टि मिलती है। जो भोजन, जो खाना पानी आप इस समय देते हैं, वह भोजन खाना पानी उन्हें मिलता है तो कहीं ना कहीं अगर आप चाहते हैं कि आपके पितरों को तब टीम ले, कहीं ना कहीं वह भी आपसे खुश होकर जाएं, आपको आशीर्वाद देकर के जाए, तो उनके आशीर्वाद के लिए आपको यह चीज करनी चाहिए। अपने पितरों के तर्पण के लिए आपको यह चीज करने चाहिए। तो कुछ टेंशन मत लीजिए, वह आपकी इच्छा जरूर पूरी करेंगे, आपके घर में जरूर शांति बनी रहेगी। बस आप पूरी डोनेशन करें, दान करें। दान पुण्य भी आप ऐसा करें जो जरूरतमंद हो उसको करें, जैसे कि आपके घर पर अगर गाय या रे कोई भिक्षु खुद आ रहा है, कोई मतलब मान लीजिए कुछ जरूरतमंद है तो उसे दीजिए, कभी भी किसी को मना नहीं करना है। सुख शांति आपके घर में जरूर बनी रहेगी। इसके साथ ही सोलहवां दिन में आपको बहुत जल्दी एक मन की इच्छा है जो आपने छुपा रखी है दिल में, वह इच्छा भी आपके जरूर पूरी होने वाली है। तो बिल्कुल शांत रहे, क्रोध न करें। सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चुना है तो उनके लिए देख लेते हैं। उनके लिए हम यही कहना चाहेंगे दोस्तों, Tarot card के माध्यम से कि पितृपक्ष में आप कहीं पर बहुत अच्छी जॉब आपको अच्छी होने वाली है, बहुत अच्छी जो आपके लगने वाली या यूं कहे कोई डील आपकी बहुत अच्छे से साइन होने वाली, कोई आर्डर आपको मिलेंगे, कहीं से आपको पैसों से रिलेटेड लाभ होने वाला है।
और हमारे लक्ष्य पर कंसंट्रेट करना। अगर हम इन लोगों कब इन लोगों के प्रति ध्यान देना शुरू करेंगे, उनकी बातों पर घूमते रहेंगे, शंका में रहेंगे, डाउटफुल कंडीशन क्रिएट करेंगे, दिन भर ये सोचेंगे कि उसने मेरे बारे में ऐसा कैसे बोल दिया, उसने ऐसा कैसे बोल दिया, इसने यह क्यों कर दिया, उसने वह क्यों कर दिया, इस यह खरीदा कल में यह खरीद का, ये जो कंपैरिजन करने की जो आदत है ना, ये कहीं ना कहीं आपको बहुत जल्दी बारह बार करें कि आप खुद कारण बनेंगे, अपने लक्ष्य के मार्ग में आने के लिए क्यों बनेंगे। तो क्या हमेशा कंपटीटर बनते लोगों के आपको किसी का कंप्यूटर नहीं बनना, आपको किसी को नहीं करना। अपने आप को इस तरीके से जो अपने आप को उस प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ा कर दें कि लोग आपको आपके कंप्यूटर की कोशिश करें, को कॉपी करने की कोशिश करें, आपको समझ नहीं होगी। एकाग्रता बढ़ाने की वजह से कठिन कार्यों को सुलझा पाएंगे। बहुत आसानी से संबंधित कोई केस चल रहा है तो वह भी आप अपने व्यवहार से काफी अच्छे से धो लेंगे। प्रभावशाली व्यक्ति का साथ आपको मिलेगा जो बड़े काम का अंजाम तक पहुंचाएगा। हर छोटी बात पर नियंत्रण करने की जिद आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। जीवन में जैसी परिस्थितियां बन रही हैं, वह आपको इच्छा शक्ति और व्यक्तित्व के सकारात्मक पहलुओं का एहसास दिलाएगी। नौकरी की जगह बदलाव के साथ समझौता करना पड़ेगा। लोगों को दिए गए वचन का श्रवण आप नहीं कर पा रहे हैं, इसके लिए आपको थोड़ा सा परेशानी है। मैं और बेचैनी महसूस होगी। जितनी क्षमता है उस प्रकार से काम करें। जरूरत से ज्यादा जिम्मेदारियों की वजह से काम क्वालिटी पर असर होगा और साथ में लोगों की नाराजगी का सामना भी आपको करना पड़ सकता। काम की जगह प्राप्त हो रही आलोचनाओं।